Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. चल रहा है solution exemplar problem mathematics class twelfth का और चैप्टर का नाम है मैट्राइसिस। तो सबसे पहले आप क्या कीजिए बच्चों कि डिस्क्रिप्शन पे जा कर के आप जिस ग्रुप को ज्वाइन करना चाहें उस व्हाट्सएप ग्रुप को आप ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि आपको स्टडी मटेरियल वगैरह उस ग्रुप पर आपको मिल सके। चलिए क्लास को आगे बढ़ाते हैं, सीधे चलते हैं क्वेश्चन पे। तो ये वीडियो का पार्ट नंबर फोर होगा शायद तक, और इसमें हम लॉन्ग आंसर क्वेश्चन टाइप हम करेंगे। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर, if A B equals to B A for any two square matrices then prove by the mathematical induction A B whole to the power n equals to A to the power n B की पावर एन। तो मैथमेटिकल इंडक्शन का यूज़ करते हुए जो है आप इस क्वेश्चन को पूरा पूरा सॉल्व कीजिए। मैथमेटिकल इंडक्शन देखिए किस तरीके से लगा हुआ है। ओके, एन की एन इक्वल्स टू वन के लिए कंडीशन वेरीफाई होती है, फिर के के लिए कंडीशन वेरीफाई होती है, फिर के इक्वल्स वन के लिए हम कंडीशन लेकर के आते हैं, उसको वेरीफाई कर देते हैं और इस तरीके से ये सॉल्व हो जाएगा। ओके, तो इसको आप कर सकते हैं। जिन लोगों ने बच्चों ने इंडक्शन क्लास एलेवेंथ में पढ़ा है उनको ये बहुत आसानी से बन जाएगा, अदरवाइज आप इंडक्शन तैयार कर लीजिए, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। खैर find X Y Z if A transpose equal to A का इनवर्स। तो इसमें दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो आप ए ट्रांसपोज को ए के इनवर्स से आप जो है पहले ए का इनवर्स निकालो। ओके, तो ये देखिए यहाँ पर जो मेथड दी गई है, सबसे पहले ए ट्रांसपोज को ए के इनवर्स से निकलवाया गया। तो ए का इनवर्स किससे निकलेगा, आई ए मेथड से निकलेगा, मतलब कि एलिमेंट्री रो ऑपरेशंस करके ट्रांसफॉर्मेशन करके निकाला गया है। एक मेथड तो ये है, और इसके बाद ए इनवर्स निकाल लिया है। ये देखिए यहाँ पे ए इनवर्स आ चुका है। ओके, ए इनवर्स आ चुका है, और ए इनवर्स को किससे, ए ट्रांसपोज से ए, कराया गया है। तो देखिए one upon two x equal to x, तो x equal to one plus minus one by root two, one upon six y equals to y के इक्वल है, है ना। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, one upon six y equals to y के इक्वल है। तो यहाँ पे y equal to one by root six plus minus root six and one upon three z equals to z के इक्वल है यहाँ पे। Okay, one upon three z equal to z, तो z equal to plus minus one by root three. इस तरीके से आप जो है यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई कर सकते हो। एक मेथड तो ये है। दूसरा मेथड एक मैं आपको बताऊं, देखिए ए ट्रांसपोज इक्वल टू कितना दिया है, A transpose equal to A inverse. अगर आप पूरे में ए ए का मल्टीप्लाई कर दो तो A A transpose equals to कितना आ जाएगा, ए इनवर्स इंटू ए कितना हो जाएगा, आई हो जाएगा। तो यहाँ से ये सवाल बहुत सरल पड़ेगा। अब आप यहाँ से सॉल्व कर लीजिए। यहाँ से सॉल्व करने के बाद आपके पास ये स्ट्रक्चर बन चुकी है। ओके, तो जैसे आपके पास two y square equal to z square है, तो ये सब कुछ सॉल्व कर लीजिए। आपके पास में ये इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर लो। तो क्या बन गया आपके पास में, छः इक्वेशंस बन गई हैं। अब छः इक्वेशंस को सॉल्व करके आपको एक्स की, वाई की, जेड की वैल्यू, जैसे एक नमूना यहाँ पे दिएगा two y square equal to z square, यानी कि यहाँ पे किसी इक्वेशन में पुट कर दिया, इसमें पुट कर दिया अपन ने, तो four y square plus z square equal to one दिख रहा है, तो यहाँ पे जेड स्क्वायर, तो जेड की value plus minus one by root three आ गई। अब यहाँ से वाई की वैल्यू आ जाएगी, और जब वाई की वैल्यू मिल गई, जेड की वैल्यू मिल गई, तो आपको एक्स की वैल्यू भी आ जाएगी। तो काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है, बट आप टाइम देंगे तो ये आपको बन जाएगा। सच अ नाइस क्वेश्चन। चलिए डन, ये हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if possible using elementary row transformation find the inverse for the following matrices. तो ये एक प्रैक्टिस क्वेश्चन है, ओके, और ये सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन है, इसको आप जो है कर सकते हैं। और एलिमेंट्री रो ट्रांसफॉर्मेशन, ओके, और इनवर्स आपको देखिए तो A equals to I A, elementary operation यहाँ पे आपको लगानी पड़ेगी, और ये एलिमेंट्री ऑपरेशन लगाने के बाद जो है आप एलिमेंट्री ऑपरेशन लगा करके जो है आप इसका इनवर्स आप इसका फाइंड कर सकते हैं, and finally you have this inverse. चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला। ये पहला क्वेश्चन हो गया आप इनवर्स निकालने का। ये इस तरीके से आप इसको आराम आराम से करिए, जो ऑपरेशन इसने लगाए हैं आप उससे हटके भी ऑपरेशंस आप अपने मन से कुछ भी लगा सकते हैं, इसको देख सकते हैं आप, ठीक है ना। ये देखिए ये इसका इनवर्स आ चुका है। चलिए नेक्स्ट देखिए सेकंड जो क्वेश्चन है, इसमें इनवर्स करते करते देखिए यहाँ पर क्या हो गया, ये सेकेंड रो पूरा का पूरा जीरो बन चुका है, इसलिए यहाँ पर इसका इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा, so it does not exist. अब इसके बाद आता है तीसरा क्वेश्चन, तो तीसरे क्वेश्चन का भी इनवर्स निकालना है। ओके, सो थर्ड क्वेश्चन में इनवर्स निकालने की प्रोसेस में आगे बढ़िए, एलिमेंट्री ऑपरेशंस लगाइए। ऑपरेशंस लगाने के बाद देखिए ये आपका फाइनली ये इनवर्स आ चुका है। ओके, ऑपरेशंस में आपको इस तरफ क्या बनाना पड़ता है, आई बनाना पड़ता है, लेफ्ट में आई बनाना पड़ता है, और ए के साथ जो बन जाता है वही क्या होता है, ए का इनवर्स होता है, वही ए का इनवर्स होता है। चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है, सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक फॉर्म में लिखना है। तो आपके पास सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक फॉर्म में जो मैट्रिसेस बनता है वो क्या बनता है, यदि कोई मैट्रिक्स आपके पास ए है तो half of A plus A dash, ये जो होता है सिमेट्रिक फॉर्म होती है, और इसकी half of A minus A dash जो होती है ये उसकी स्क्यू सिमेट्रिक फॉर्म होती है। तो ये देखिए इसका फॉर्मूला भी लिखा है, A plus A dash half I minus A dash. तो इस तरीके से आप इसको सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक फॉर्म में आप इसको ब्रेक कर सकते हैं। सो ये सिमेट्रिक फॉर्म आ गया, ये स्क्यू सिमेट्रिक फॉर्म आ गया, फाइनली आप इसको ऐसा लिख दिया आपने। तो ये आपके थे long answer question, I think so, yes बिल्कुल क्लियर हो चुके हैं। तो यहाँ पर हमारी जो मैट्रिक्स की शीट है टोटली हमने एक बार कंप्लीट कर ली है, and I hope you will have no any problem. Okay, you don't have any problem. इसको आप अच्छे से करिए और कोई प्रॉब्लम है तो बताइए। हमने सारे क्वेश्चंस इसके करा दिए हैं, आप लोग को कोई डाउट है तो इसका डिटेल चैप्टर भी प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है, मैंने काफ़ी ज़्यादा बार पढ़ाया है, आप लोग देख सकते हैं अपने मन मुताबिक वीडियोज़ उठा करके आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर टोटल कितने क्वेश्चंस, 41 पेजेस थे, जिसमें मान के चलिए हर पेज में करीब चार क्वेश्चन तो मिनिमम था ही, और बाकी छोटे-छोटे ज़्यादा हैं, तो अपने पूरे कर दें। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. Good night, bye bye.